नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपके पास realme 8 series का फ़ोन है, realme का फ़ोन है, तो आप app lock को किस तरह से रिमूव कर सकते हो। app lock को रिमूव करने के लिए आपको सेटिंग पे चले जाना होगा। सेटिंग पे जाने के बाद आपको चले जाना है नीचे, यहाँ पे प्रिवेसी में, यहाँ पे app lock पे चले जाना है। यहाँ पे आपको पैटर्न password जो भी है उसको आपको वेरीफाइड करना है। डुअल डॉट पे जाना है, सेटिंग पे जाना है और यहाँ पे टर्न ऑफ का ऑप्शन आता है, आप टर्न ऑफ कर सकते हो। ओके, अब यहाँ पे आ, जैसे कि बहुत सारे लोग की रिक्वायरमेंट ये होती है कि ऐप जो है ना हमारा इंस्टेंटली लॉक नहीं हो रहा है, जैसे ही ऐप छोड़ रहे हैं वैसे ही लॉक नहीं हो रहा है, ऐप अनलॉक हुआ पड़ा है। जैसे कि एक बार हम अनलॉक कर देते हैं तो वो अनलॉक पड़ा हुआ है हुआ पड़ा है। तो इसको आप ऑन कर सकते हो। इसको ऑन करने से जैसे ही आप एप्लीकेशन को छोड़ोगे आपका लॉक हो जाएगा। ओके, दूसरा चीज़ होता है कि आपका यहाँ पे जो एप्लीकेशन है, app lock है, ये यहाँ पे अगर आपको टर्न ऑफ करना है तो यहाँ पे जा कर के यहाँ पे सेव पे क्लिक कर सकते हो, आपका app lock टर्न ऑफ हो जाएगा। ओके, अब app lock टर्न ऑफ करने के लिए आप ये गलती मत करना, जैसे कि बहुत सारे लोग करते हैं। वो क्या करते हैं कि यहाँ पे वो जाते हैं, चले जाते हैं प्रिवेसी password पे, अब पूरा प्रिवेसी password हटा देते हैं, टर्न ऑफ कर देते हैं। तो प्रिवेसी password अलग ही चीज़ होती है भाई। प्रिवेसी password जो वर्क करता है वो लॉक के ऊपर, हाइड के ऊपर, प्राइवेट सेव के ऊपर, तीनों के ऊपर काम करता है। तो ऐसा चीज़ आप मत करना। ओके दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।